अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो मेरे भाई लोग? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छे से और खैरियत से होंगे और मस्त होंगे। तो आज हम वीडियो में बात करेंगे जो हमारे भाई लोग बूस्टर डोज नहीं लिए हैं, यानी तीसरी वैक्सीन नहीं लिए हैं, वो लोग कहीं बकाला पे, दुकान पे या बड़ा मॉल में, सरकारी दफ्तर या प्राइवेट दफ्तर कोई भी वहाँ पर ना जाएँ, क्योंकि आप लोग को घुसने नहीं दिया जाएगा। यहाँ का सरकार ने आप लोग को पता होगा, पहले ही अपडेट जारी करके बताया था गवर्नमेंट ने कि जिन कि जिनका आठ महीने से ज़्यादा हो गया होगा दूसरी वैक्सीन लगाए हुए, दूसरा डोज कंप्लीट किए हुए, उनका जो है तावाकलना का यूनियन स्टेटस कैंसिल कर दिया जाएगा एक फरवरी से। तो आज एक फरवरी हो गया, आप लोग को पता होगा आज एक फरवरी है। तो अगर आप लोग को आठ महीने से ज़्यादा हो गया होगा तो आप अपने तावाकलना को ओपन करके चेक कर लें, आपका यूनियन स्टेटस कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है उसको चेक कर लें, तभी आप लोग कहीं जाएँ, नहीं तो आप लोग जाएंगे आपको घुसने नहीं दिया जाएगा। जो भाई लोग हमारे तीसरी वैक्सीन नहीं लगवाए होंगे। और जो भाई लोग का आठ महीने से कम हुआ है वो लोग भी अपना चेक कर ले और जाके जल्द से जल्द बूस्टर डोज लगवाने का कोशिश करें, नहीं तो उनका भी अगर आठ महीने से ज़्यादा हो जाएगा तो उनको भी तमाम परेशानियां उठानी पड़ेगी। अंदर नहीं जाने दिया जाएगा, कोई भी काम में, कोई भी काम हो, कुछ भी वो लोग अंदर नहीं जा सकेंगे। उसके बाद अगली अपडेट पे हम बात कर लेते हैं। हमारे बहुत से भाई लोग परेशान हैं जो बाहर से वैक्सीन लगवा कर saudi arabia आना चाहते हैं, यानी सऊदीया में न्यू वीजे पे आना चाहते हैं। उनका सवाल है एक, उन लोग का कहना है कि भाई क्या हम लोग saudi arabia में आएंगे, बूस्टर डोज लगवाना ज़रूरी है या बूस्टर डोज के बिना हमको नहीं आने दिया जाएगा। तो अपडेट के मुताबिक हम आप लोग को बता दें भाई लोग, अगर आप लोग बाहर से लगवाए हो वैक्सीन कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग एंट्री कर सकते हो। एंट्री करने के बाद आप लोग यहाँ पर आकर बूस्टर डोज लगवा सकते हो। हाँ ये है कि अगर आप लोग बाहर से वैक्सीन लगवाए हो दूसरा डोज, पहला डोज दूसरा डोज, तो आपको यहाँ पर आकर क्वारंटाइन किया जाएगा पंद्रह दिन या सोलह दिन चौदह दिन जो भी है यहाँ पर क्वारंटाइन किया जाएगा। और जो हमारे भाई लोग सऊदी अरब में दो मही दो वैक्सीन लगवा कर गए हैं, दो डोज लिए हैं सऊदी अरब में और वो छुट्टी पर चले गए हैं, अगर वो लोग आ रहे हैं तो उन लोग को क्वारंटाइन नहीं किया जाएगा, कोई ज़रूर नहीं है। वो लोग तीसरी डोज यानी बूस्टर डोज लिए हैं या नहीं लिए हैं, वो लोग आ सकते हैं। आने के बाद अपने काम पे लग सकते हैं, उनका जो भी काम है, दुकान कुछ भी है, वो लोग कर सकते हैं, वो लोग अपना काम कर सकते हैं। उसके बाद जाके वैक्सीन जो तीसरी डोज बूस्टर है उसको ले सकते हैं, उससे कोई दिक्कत इशू नहीं होने वाला है। अगर उनको दूसरा डोज लगवाए हुए आठ महीने से ज़्यादा नहीं हुआ है तो, अगर आठ महीने से अंदर वो लोग आ जाते हैं, सऊदी अरब में एंट्री कर जाते हैं, तो वो अपने काम पे जा सकते हैं, उनको क्वारंटाइन नहीं किया जाएगा। और जो भाई लोग हमारे नया वीज़े पे आ रहे हैं उनके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, वो लोग आकर यहाँ पर लगवा सकते हैं। अगर उनको जो यहाँ पर वैक्सीन दूसरा डोज लगवा कर गए हैं उनको आठ महीने से ज़्यादा हो गया तो उनको भी क्वारंटाइन हो सकता है। जानकारी के मुताबिक हम आप लोग को बता दें, लगवाए हुए आठ महीना नहीं हुआ उससे पहले आ रहे हैं तो उनके लिए कोई भी दिक्कत और कोई भी इशू नहीं होने वाला है। उसके बाद अगली अपडेट हम आप लोग को बता दें, जैसे आप लोग को पता होगा सऊदी अरब में वैल्यू टैक्स लागू है। गवर्नमेंट की तरफ से एक अपडेट जारी करते हुए उसमें उन्होंने कहा है कि जो भी दुकानदार, जो भी इदारे हैं, अगर वो वैल्यू टैक्स की खिलाफ वर्जी करते हैं तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। उसमें उन्होंने एक रूल जारी करके कहा है कि जो भी बंदा अगर एक मरतबा वैल्यू टैक्स की खिलाफ वर्जी करता है तो उसके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई, कोई जुर्माना नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर वहीं वो दूसरा मरतबा वैल्यू टैक्स की खिलाफ वर्जी करता है तो उसके ऊपर एक हज़ार रियाल का जुर्माना और कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर कोई बंदा बार बार वैल्यू टैक्स की खिलाफ वर्जी करता है तो उसके ऊपर चालीस हज़ार का जुर्माना किया जाएगा। तो भाई लोग, अगर आप लोग भी कहीं दुकानदार पे कहीं भी कोई भी काम करते हो तो आप लोग बिल्कुल वैल्यू टैक्स की खिलाफ वर्जी ना करें, नहीं तो आप लोग को भी बड़ा से बड़ा मुसीबत का सामना झेलना पड़ेगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही भाई लोग। आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले अल्लाह हाफिज़।